देखिए आज का जो टॉपिक है हमारा, हम पढ़ेंगे पहेली परिक्षण, ठीक है। आज जो हम पढ़ने वाले हैं हमारा चैप्टर है पहेली परिक्षण, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे पहेली परिक्षण के बारे में, ठीक है। इसमें जो क्या आते हैं क्वेश्चन जो आते हैं, देखिए इसमें जो आते हैं वो आते हैं मतलब Reasning में पहले प्रश्नों के हल करने के लिए हम देखिए क्या बातें ध्यान रखती हैं। इसमें बैठने की व्यवस्था पर आधारित आते हैं क्वेश्चन। इसमें क्या आते हैं आपके बैठने की व्यवस्था पर, ठीक है, मंजिल पर आधारित आते हैं, ठीक है, कौन सी मंजिल पर है। और इसमें जो आते हैं बॉक्स पर आधारित आते हैं क्वेश्चन। इसमें जो होते हैं शेड्यूल अनुसूची पर शामिल आते हैं क्वेश्चन, ठीक है, अनुसूची में। और रक्त संबंध भी आते हैं, ठीक है, अनुसूची भी आते हैं और रक्त संबंध भी आते हैं और दिशा संबंधित भी आते हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो हम उन्हीं को क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे, ठीक है, जो किस किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अगर बात करें इसमें हम पहले, देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आठ मित्र सोमू, जय, लवली, दीपा, कविता, अभिषेक, प्रभात और अमित को विभिन्न ब्रांड पसंद हैं, ठीक है। इन्हें क्या है, विभिन्न ब्रांड पसंद हैं, ठीक है। Arrow, Rewa, Reebok, Puma, Levi's, Polo, Pantaloon, Lee और बिग बाजार में बाजार वे सभी एक वर्गाकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुँह करके बैठे हैं, ठीक है। शुरू से पढ़ लें एक बार, एक बार और इसको। देखिए आठ मित्र हैं, सोमू, जय, लवली, दीपा, कविता, अभिषेक, प्रभात और अमित, ठीक है। इन्हें जो है अलग अलग विभिन्न ब्रांड जो हैं पसंद हैं, ठीक है। Arrow, Reebok, Puma, Levi's, Polo, Pantaloon, Lee और बिग बाजार में, ठीक है। वे सभी एक वर्ग मतलब एक वर्गाकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। प्रति एक तरफ दो बैठे हैं, देखिए प्रत्येक तरफ क्या है, दो बैठे हैं। लवली अमित के दाएँ से, ठीक है, लवली जो है अमित के दाएँ से तीसरे स्थान पर है, ठीक है, वो क्या है, तीसरे स्थान पर। अब बात करें, देखिए चारों क्या बैठे हैं, वो एक गोल मेज के चारों तरफ बैठे हैं। यहाँ से शुरुआत करते हैं, वो चारों क्या है, गोल मेज के चारों तरफ बैठे हैं। वो क्या कह रहा है, पहले लवली जो है अमित के दाएँ तीसरे स्थान पर है। देखिए अगर दोनों तरफ दो दो बैठे हैं, पहले ही हमने बता दिया प्रति एक तरफ क्या है, दो बैठे हैं, ठीक है, तो उसने बता दिया तो दो बैठे हैं। लवली अमित के क्या है, दाएँ तीसरे स्थान पर है, मतलब तीन स्थान पर है दाएँ। अगर दाएँ जाएंगे तो हमारा ये साइड होगी इसकी, ठीक है, अमित की साइड कौन सी होगी, दाएँ, ये साइड होगी इधर, ठीक है, इसकी साइड इससे इधर होगी, ठीक है। अगर अमित को यहाँ पर माने हम, ये क्या बैठा है, अमित बैठा है, ठीक है, तो मतलब एक इसके यहाँ पर हो गया और एक इसके यहाँ पर हो गया, एक दो, तीसरे स्थान पर कौन आ रही है आपकी, लवली आ गई यहाँ पर, ठीक है। हम यहाँ पर तीसरे स्थान पर किसको मान लें, लवली को मान लें, ठीक है। तो पहला हमारा ये बन गया। अब आगे क्या कह रहा है, वो कह रहा है अमित को बिग बाजार पसंद है। अमित को क्या पसंद है? बिग बाजार पसंद है, ठीक है। और अमित को क्या पसंद है? बिग, देखिए थोड़ा हम इसको नीचे लिख लेते हैं, ठीक है, बहुत बड़ा क्वेश्चन है, यहाँ पर इसको हम लिख लेते हैं, ठीक है। ये हमने यहाँ तक बना लिया था, ठीक है, एक दो और आपके दो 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 बैठे दोनों तरफ, तो ये आपका अमित हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया आपका? अमित हो गया। और अमित को क्या पसंद है? अमित को जो है बिग बाजार पसंद है, ठीक है। अमित को क्या पसंद है? और अमित को क्या है? बिग बाजार पसंद है। क्या पसंद है? बिग बाजार, ठीक है, बिग बाजार पसंद है। और यहाँ कौन बैठी थी आपकी? लवली, ठीक है। यहाँ कौन बैठी थी आपकी? लवली, ठीक है। अभिषेक को कविता के बाएं से दूसरे स्थान पर, मतलब अभिषेक कविता के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है। अभिषेक जो है कविता से वो बाएं और दूसरे स्थान, मतलब बाएं और बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, कविता के बाएं ओर से दूसरे स्थान पर बैठा है। देखिए दो तो इधर बैठ गए है कविता के बैठा है। कविता लवली या अमित के निकटतम पड़ोसी नहीं है, और इनके क्या है वो निकटतम पड़ोसी भी नहीं है, ठीक है, इनके निकटतम पड़ोसी नहीं है, ठीक है। किसके? अभिषेक कविता के बाएं से दूसरे स्थान पर बैठा है, कविता लवली या अमित की निकटतम पड़ोसी नहीं है, मतलब इसकी जो कविता भी हो, कविता किसकी? अमित की निकटतम पड़ोसी नहीं है, तो यहाँ पर इसको हम कविता को रख दें, ठीक है। और कविता जो है अमित या लवली की क्या है? निकटतम पड़ोसी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर भी नहीं आएगी, यहाँ पर भी नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर तो आएगी नहीं है, ठीक है। वह व्यक्ति जिसे एरो पसंद है वह कविता का निकटतम है। जिस, जिसे, जिसे एरो पसंद है वो क्या है? कविता का निकटतम है। तो एरो को हम यहाँ पर रख दें, ठीक है, तो कविता के निकट आ गया ये, ठीक है। ये क्या हो गया? कविता के निकट आ गया, ठीक है, निकटतम पड़ोसी है। अमित और ली को पसंद करने वाला है। अमित किसे पसंद करने वाला है? ली को पसंद करने वाला है, ठीक है। तो इसको अभी अमित और ली को पसंद करने वाले व्यक्ति के मध्य तीन व्यक्ति बैठे हैं। अमित और ली को पसंद करने वाले व्यक्ति के बीच कितने बैठे हैं? तीन व्यक्ति बैठे हैं। अब तीन कहाँ से हो जाएंगे? देखिए एक दो तीन, ठीक है, तो ये अब तीन व्यक्ति हो गए, ठीक है। चलिए अब आगे बात करें, आगे क्या कह रहा है? अमित लवली और उनका निकटतम पड़ोसी रीवा को पसंद नहीं है। देखिए उनका निकटतम पड़ोसी भी रीवा को पसंद नहीं है। अमित लवली और उनका निकटतम पड़ोसी भी रीवा को क्या है वो पसंद नहीं है, ठीक है। तो रीवाक की बात करें तो हम इसे कहाँ बैठाएंगे? अगर इसकी बात करें तो रीवाक इनके पास तो आएगा नहीं बीच में, ठीक है। तो रीवाक हमारा कहाँ आ जाएगा? ये आ जाएगा हमारा इधर, ठीक है। कहाँ आ जाएगा? रीवाक आ जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है।
अब आगे क्या कह रहा है, रिबाक और प्रभात की पसंद करने वाले के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है। रिबाक को पसंद, रिबाक और प्रभात को पसंद करने वाले के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है, ठीक है। रिबात तो उसको हम कहाँ बैठाएंगे, देखिए रिबाक और अभिषेक को पसंद पसंद करने के वाले के व्यक्ति के कितने भी बैठा है, केवल एक व्यक्ति बैठा है। तो उसकी बात करें तो उसे हम कहाँ बैठाएंगे, उसे हम बता दें, देखिए प्यूमा और लेविस को पसंद करने वाले एक दूसरे के निकटतम पड़ोसी हैं, प्यूमा और लेविस, ठीक है। अब प्यूमा और लेविस की बात करें, ठीक है, प्यूमा को अगर हम, प्यूमा क्या है हमारा एक ब्रांड है, ठीक है। रिबास, रिबाक और प्रभात को पसंद करने वाले के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है, ठीक है। तो अगर हम, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा जय, ठीक है, यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा जय, और यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा सोमू, ठीक है। और सोमू का ब्रांड जो पसंद करता है वो करता है लेविस को, किसे पसंद करता है वो, लेविस को, ठीक है। सोमू और पोलो को पसंद करने वाले के बीच केवल एक व्यक्ति बैठा है। सोमू को रिबाक या प्यूमा पसंद नहीं है, जय की रिबाक पसंद नहीं है, ठीक है। तो जय की तो रिबाक पसंद नहीं है, तो जय का क्या हो गया आपका प्यूमा हो गया, ठीक है। क्या हो गया, प्यूमा, ठीक है। ब्रांड क्या हो गया इसका, प्यूमा। लवली का ब्रांड हो गया आपका पोलो, ठीक है। लवली का ब्रांड क्या हो गया आपका पोलो, ठीक है। और ली जो ब्रांड है ये अभिषेक का, किसका हो गया, अभिषेक का, ठीक है। और रिवाब किसका ब्रांड हो गया ये दीपा का, ठीक है। ये किसका बचा, दीपा का। पेंटोलन्स किसका हो गया, कविता का। पेंटोलन्स कितना हो गया, कविता का, ठीक है। पेंटालून्स किसका हो गया आपका, कविता का। बचा क्या आपका, एरा जो है वो किसका है, प्रभात का, ठीक है। ये किसका हो गया, प्रभात का, ठीक है। ये किसका हो गया, प्रभात का, ठीक है। तो अब कह रहा है वो अभिषेक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है, ठीक है। अभिषेक के संबंध में कौन सा सत्य है, ठीक है। देखिए अभिषेक को पोलो पसंद है, अभिषेक को पोलो पसंद नहीं है। अभिषेक को क्या पसंद है, ली पसंद है, ठीक है। क्या पसंद है, ली पसंद है। दीपा और प्रभात अभिषेक के निकटतम पड़ोसी हैं। दीपा और प्रभात अभिषेक के निकटतम पड़ोसी हैं, ठीक है। देखिए दीपा और प्रभात की बात करें, दीपा कहाँ है आपकी, दीपा तो है पड़ोसी, ठीक है, लेकिन प्रभात, प्रभात जो है अभिषेक का निकटतम पड़ोसी नहीं है, ठीक है। तो आपका ये भी ऑप्शन गलत है, ठीक है। अभिषेक और प्यूमा पसंद करने वाले के बीच एक व्यक्ति बैठा है। देखिए अभिषेक और अभिषेक और प्यूमा पसंद करने वाले के बीच कितना व्यक्ति बैठा है? एक बैठा है। कौन बैठा है आपका? लवली बैठी है, ठीक है। कौन बैठी है आपकी? लवली बैठी है, ठीक है। कौन बैठी है आपकी? लवली बैठी है। अभिषेक सोमू के दाएँ से दूसरे स्थान पर बैठा। अभिषेक जो है आपका सोमू के दूसरे स्थान पर बैठा है, तो नहीं, ये भी आपका गलत है। ऑप्शन नंबर आपका सी इसमें सही होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? निम्नलिखित व्यवस्था का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर में त्रिलोक, मुकुंद, महेश, समेश, अर्जुन और भोपाल एक छः मंजिल अपार्टमेंट की छः मंजिल पर रहते हैं, जिनकी संख्या एक से छः है। मंजिल एक सबसे निचली है और मंजिल छः सबसे ऊपरी है। महेश एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। अर्जुन न तो सबसे ऊपरी मंजिल पर रहता है और न ही सबसे निचले तल पर। मुकुंद और महेश के ऊपर त्रिलोक है। भूपाल भूपाल सोमेश से नीचे है। अर्जुन और मुकुंद के बीच दो मंजिल है और मुकुंद सबसे निचली मंजिल पर रहता है। तो हमें बताना है एक मंजिल दो पर कौन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक, मंजिल दो पर कौन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो पर, क्वेश्चन नंबर एक, मंजिल दो पर कौन रहता है, ठीक है। मंजिल नंबर दो पर कौन रहता है, ठीक है। वो कह रहा है छः मंजिलों में छः लोगों को, ठीक है, छः मंजिलें हैं, ठीक है। क्या है हमारी? छः मंजिलें और छः लोग इसमें रहते हैं, ठीक है। वो कह रहा है, पहले कह रहा है वो, पहले कह रहा है मुकुंद, देखिए शुरू से आपको इसको देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसको आप देख लीजिए, ठीक है। संख्या एक से छः है, मंजिल एक सबसे नीचे की है, ठीक है। अब मंजिल की बात करें तो एक मंजिल आपकी ये हो गई, एक ये हो गई, दो, तीन, चार, पाँच, छः मंजिल हो गई हमारी, ठीक है। ये क्या हो गई हमारी? छः मंजिल हो गई। देखिए इसको ऐसे देख लेते हैं, ठीक है। ये एक अपार्टमेंट है, इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः मंजिल इमारत हो गई, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, महेश एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। महेश जो रहता है एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। तो इसमें एक हो गई, दो हो गई, तीन हो गई, चार हो गई, पाँच हो गई, छः हो गई। सम संख्या क्या है आपकी? दो है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन रहता है आपका? महेश रहता है, ठीक है। यहाँ पर कौन रहता है आपका? महेश रहता है, ठीक है। अर्जुन न तो सबसे ऊपरी मंजिल पर रहता है और न ही सबसे नीचे की मंजिल पर रहता है। अर्जुन ना तो सबसे ऊपर रहेगा और ना ही सबसे नीचे रहेगा। इसका मतलब वो आपका क्या है, वो ना तो ऊपर है सबसे, ना तो नीचे है, ठीक है। और आगे क्या कह रहा है, महेश और मुकुंद, महेश और मुकुंद, महे मुकुंद और महेश के ऊपर त्रिलोक है। मुकुंद और महेश के ऊपर क्या है? त्रिलोक है, ठीक है। भोपाल सोमोस से नीचे है, ठीक है। भोपाल क्या है? सोमोस से नीचे है, ठीक है।
मुकुंद दो मंजिल, अर्जुन और मुकुंद के बीच कितनी है? दो मंजिल है। मुकुंद सबसे निचली मंजिल पर नहीं रहता है। मुकुंद क्या है? सबसे निचली मंजिल पर नहीं रहता है, ठीक है। अगर इसमें बात करें, देखिए महेश एक सम संख्या वाली मंजिल पर रहता है। तीनों केस में हमने क्या करेंगे, देखिए अब महेश क्या रहता है? एक सम संख्या वाली पर रहता है। अब अगले ग्रुप में बात करें, वो कह रहा है यहाँ पर एक मंजिल, दो मंजिल, तीन मंजिल, चार मंजिल, पाँच मंजिल, छः मंजिल, एक दो तीन चार पाँच छः। मुकेश एक सम संख्या वाले, अर्जुन न तो सबसे ऊपर, अब अर्जुन क्या कह रहा है, ना तो सबसे ऊपर और ना सबसे ऊपरी मंजिल पर रहता है और ना ही सबसे निचली मंजिल पर रहता है। मुकुंद और महेश के ऊपर त्रिलोक है। देखिए मुकुंद और महेश के ऊपर क्या है? त्रिलोक है। मुकुंद और महेश के ऊपर कौन है? ऊपर त्रिलोक है। भोपाल से नीचे अर्जुन और मुकुंद के बीच दो मंजिल है। देखिए अगर हम त्रिलोक को यहाँ पर बैठाएं, देखिए त्रिलोक, ठीक है, महेश और मुकुंद के ऊपर क्या है? त्रिलोक है, ठीक है। और हम अर्जुन हमारा कहाँ आ गया? अर्जुन न तो सबसे ऊपरी मंजिल पर रहता है और न ही सबसे निचली मंजिल पर रहता है, ठीक है। अगर हम अर्जुन को यहाँ पर बैठा दें और उसके बाद क्या कह रहा है वो, महेश को हम यहाँ रख दें, ठीक है, और सोमेश, ठीक है, और सोमेश यहाँ रख दें, और उसके बाद हमारा क्या था यहाँ पर, मुकुंद, ठीक है। अब इसको हम क्या रख दें, मुकुंद, ठीक है, मुकुंद को यहाँ रख दें और भोपाल को सबसे नीचे ले आएँ, ठीक है। अब अब हम तीसरा उसमें क्या कह रहा है वो आगे देखेंगे। देखिए अर्जुन न तो छठी मंजिल पर है, ठीक है, अर्जुन न तो छठी मंजिल पर है और न ही फर्स्ट मंजिल पर है, ठीक है, ठीक है। इसके अनुसार हम पहले उसमें देखेंगे, अर्जुन को तीसरी मंजिल पर रखा, द्वितीय केस में हमने क्या रखा, तीसरी मंजिल पर रखा, पांचवी मंजिल पर रखा, ठीक है, कहाँ पर रखा, पांचवी मंजिल पर रखा, ठीक है। मुकुंद मंजिल दो पर कौन रहता है, अगर उसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर अगर हम तीसरी मंजिल ले में तीसरी श्रेणी इसमें देखिए एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अगर हम यहाँ पर दूसरी मंजिल पे मुकुंद को रख दें, ठीक है, और महेश को सबसे ऊपर ले जाएं, ठीक है, महेश को सबसे ऊपर ले जाएं और अर्जुन को पांचवी मंजिल पर रख दें, ठीक है, तो क्या बनता है, देखिए तो इसमें क्या होगा, मुकुंद और महेश के ऊपर कौन है, मुकुंद और महेश के ऊपर कौन है, त्रिलोक, ठीक है। तो यहाँ से क्या बन जाएगा हमारा, इसका बन जाएगा हमारा अर्जुन जो है वो दो मंजिल पर रहता है, मतलब अर्जुन जो है हमारा वो दो मंजिल पर रहता है, ठीक है। कौन रहता है, अर्जुन हमारा दो मंजिल पर रहता है, ठीक है।
मतलब ऊपर से दूसरी मंजिल पर रहता है, ठीक है। तो हमारा ये ऑप्शन सही रहेंगे, ठीक है। इस तरीके से हमारा बन जाएंगे, ठीक है। भोपाल सबसे नीचे है, मुकुंद दूसरी नीचे से अपॉइंटमेंट जाएंगे तो हमारा दूसरे पे, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर आपका इसमें जो बनेगा ये बनेगा आपका अर्जुन, ठीक है। क्या बनेगा? अर्जुन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है सात डिब्बे A B C D G को एक ऊपर रखा गया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है इसी क्रम में हो। प्रत्येक बॉक्स में जूते, कागज, बैंड, दवाएं, रिबन, क्रीम और फ़ोन अलग अलग आइटम है, लेकिन दूसरी ज़रूरी नहीं है। इसी क्रम में डी और जी के बीच केवल तीन बॉक्स रखे हैं। रिबन बॉक्स जी के ठीक ऊपर रखा है, केवल एक बॉक्स रिबन बॉक्स में है, ठीक है। नीचे दूसरा नहीं है, केवल एक बॉक्स रखा ई है के बीच ई और ऊपर रख ए ई को ए के ऊपर रखा गया है, तो मेडिसिन बॉक्स ई को ठीक ई के ठीक ऊपर रखा गया है। मेडिसिन बॉक्स और सुभाष के बीच केवल तीन बॉक्स रखे गए हैं। पेपर बॉक्स फ़ोन बॉक्स से ठीक ऊपर है। जी पेपर बॉक्स नहीं है, एफ क्रीम बॉक्स के ठीक नीचे रखा गया है। बी क्रीम बॉक्स के बीच केवल एक डिब्बा है, ठीक है। देखिए पहले उसमें बात करें हम मेडिसिन सी, ठीक है। अब वो कह रहा है, शुरू से देखते हैं इसको हम। देखिए A B C D G और एक के ऊपर रखा गया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इसी क्रम में हो। मतलब वो कह रहा है एक बॉक्स है A B C D G को क्रम में रखा गया है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो इसी क्रम में हो। प्रत्येक बॉक्स में जूते, कागज, बैंड, दवाएं, रिबन, क्रीम, फ़ोन अलग अलग आइटम है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इसी क्रम में हो। डी और जी के बीच केवल तीन बॉक्स रखे गए हैं। डी और जी के बीच जो हैं आपके वो क्या रखे गए हैं, तीन बॉक्स रखे गए हैं, ठीक है। मतलब ये कह रहा है वो सात बॉक्स हैं, ठीक है। कितने बॉक्स हैं अगर हम इनकी बात करें तो आपके ये कितने बॉक्स हैं, ये हैं सात बॉक्स, ठीक है। कितने बॉक्स हैं आपके, सात बॉक्स हैं, ठीक है। देखिए एक बॉक्स, दो बॉक्स, तीन बॉक्स, चार बॉक्स, पाँच बॉक्स, छठा, एक दो तीन चार पाँच छः और ये आपका सात बॉक्स हो गए, ठीक है। अब पहला बॉक्स जो है हमारा कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात बॉक्स हो गए, ठीक है। हमारे कितने बॉक्स हो गए हमारे, एक दो तीन चार पाँच छः सात बॉक्स। वो कह रहा है, अब क्या कह रहा है वो, एक हो गया आपका, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच, छः और सात, ठीक है। अब वो कह रहा है डी और जी के बीच केवल तीन बॉक्स रखे गए हैं। डी और जी के बीच केवल तीन बॉक्स रखे गए हैं, मतलब डी को अगर हम यहाँ पे रखें पहले नंबर पर और इसके बीच में अगर तीन बॉक्स रखें, तीन बॉक्स रखे गए हैं, मतलब हम रख लेते हैं यहाँ पे डी और जी डी के बीच, मतलब हमने इसको यहाँ पर बी भी रख दिया, ठीक है, और ए भी रख दिया, और हमने देखिए ए के बाद अगर बी के बाद हम एफ रखें, वो नीचे कह रहा है ना ए के बीच रखा गया है, ठीक है, केवल एक बॉक्स रिबन बॉक्स ए के बीच रखा गया है। ए के बीच क्या रखा गया है, केवल एक बॉक्स रखा गया है, ठीक है। और यहाँ पे हमारा जी आ गया। रिबन बॉक्स स्टेटस के दूसरे नहीं है, रिबन बॉक्स जो है हमारा वो क्या है, दूसरा नहीं है। ई और ए के बीच कितना है हमारा, एक है, ठीक है। ई और ए के बीच कितना है हमारा, एक है। कौन सा हमारा जी आ गया, ठीक है, कौन सा आ गया, जी आ गया, ठीक है। ई ई और ए के ऊपर रखा गया, मेडिसिन बॉक्स ई के ठीक ऊपर है, मेडिसिन बॉक्स ई के ठीक ऊपर है, मतलब सी बॉक्स है हमारा यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मेडिसिन हो गया, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, रिबन बॉक्स हो गया, ठीक है। और ये क्या हो गया हमारा, बैंड बॉक्स हो गया जी, ठीक है। और ये हमारा क्रीम बॉक्स हो गया, देखिए यहाँ पर इसको हम रख देते हैं, ठीक है। अब वो कह रहा है रिबन बॉक्स स्टेक के नीचे रखा गया है, ठीक है। रिबन बॉक्स क्या रखा है, स्टेक के नीचे रखा गया है। ई और ई के बीच, ठीक है, कहाँ रखा गया है, ई और ई के बीच, मतलब जी जो है हमारा वो क्या है हमारा बैंड बॉक्स, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा बैंड बॉक्स, ठीक है। ई मेडिसिन बॉक्स ई के ठीक ऊपर है, ई के ठीक ऊपर कौन सा हो गया, मेडिसिन बॉक्स, मतलब सी हो गया हमारा मेडिसिन बॉक्स, ठीक है, मेडिसिन बॉक्स हमारा सी हो गया। अब आगे कह रहा है बॉक्स सूट शू बॉक्स और शू बॉक्स के बीच केवल तीन बॉक्स रखे गए हैं। शू बॉक्स के मतलब कितने बीच रखे गए हैं, तीन बॉक्स रखे गए हैं। कौन कौन से, अगर इनकी बात करें, देखिए मेडिसिन बॉक्स और शू बॉक्स के बीच कितने बॉक्स रखे गए हैं, तीन बॉक्स रखे गए हैं, ठीक है। तो कौन कौन से ले लें हम इसमें, यहाँ पर आ जाएगा आपका मेडिसिन था तो रिबन बॉक्स आ गया, बैंड बॉक्स आ गया और आपका अब क्रीम बॉक्स आ जाएगा, ठीक है। कौन सा आ जाएगा, क्रीम बॉक्स, ठीक है। ये क्या है आपका एफ जो है आपका शू बॉक्स है, ये क्या है आपका शू बॉक्स है, ठीक है। ये क्या है आपका शू बॉक्स है। आगे कह रहा है पेपर बॉक्स फोन बॉक्स के ठीक ऊपर है, पेपर बॉक्स जो है वो फोन बॉक्स के ठीक ऊपर है। तो यहाँ पर हम बच रहा क्या है हमारा पेपर बॉक्स, ठीक है। तो पेपर बॉक्स किसके ऊपर रख देते हैं हम, फोन बॉक्स के ऊपर। किसके ऊपर रख देते हैं, फोन बॉक्स के ऊपर, ठीक है।
ऊपर है। जी पेपर बॉक्स नहीं है, जी जो है वो हमारा पेपर बॉक्स नहीं है, ठीक है, ये भी सही है। एफ को क्रीम बॉक्स के ठीक नीचे रखा गया, एफ को क्रीम, एफ को क्रीम बॉक्स, एफ को क्रीम बॉक्स के ठीक नीचे रखा गया है। बी और क्रीम बॉक्स के बीच केवल एक डिब्बा रखा गया है, ठीक है, ठीक है। तो अब हमारा आगे क्या कह रहा है वो, तो हमें क्या करना है, निम्नलिखित में से पाँच से चार एक निश्चित तरीके से समान है और इसलिए एक समूह बनाते हैं, ठीक है। निम्नलिखित पाँच में से चार एक निश्चित तरीके से समान है इसलिए एक समूह बनाते हैं, तो कौन सा बनाते हैं, तो ये होगा आपका, अगर इसकी बात करें ऑप्शन नंबर आपका सी, जूते। क्या हो जाएगा आपका, जूते, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, एक कक्षा में रविवार से शनिवार तक एक सप्ताह में छः व्याख्यान P Q R S T U एक पर केवल एक व्याख्यान निम्नलिखित के अनुसार विशेष दिन, ठीक है। क्यू का आयोजन मंगलवार को किया जाना चाहिए और उसके बाद एस नहीं जाना चाहिए, ठीक है। एस उस दिन से पहले आयोजित किया जाता है जिस दिन कोई व्याख्यान आयोजित नहीं किया जाता है। शुक्रवार वह दिन नहीं है। आगे कह रहा तीसरा, पी गुरुवार को आयोजित नहीं किया जाना चाहिए। एस को टी के बीच दो दिन का अंतर है। आर और यू के ठीक बाद आयोजित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो हमें बताना है आर और एस के बीच कितने व्याख्यान आयोजित किए गए, ठीक है। देखिए हमें क्या करना है, दोनों केस में क्यू को मंगलवार से पहले रखते हैं, मतलब क्यू को जो रखते हैं मंगलवार से हम इसमें, देखिए अगर इसको हम रखें इस तरीके से, देखिए पहले अगर हम रखें, देखिए रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार, ठीक है। यहाँ पर आ गया आपका रविवार, ठीक है, यहाँ पर आ गया आपका सोमवार, ठीक है, और यहाँ पर आ गया आपका मंगलवार, ठीक है, मंगलवार, और यहाँ पर आ गया आपका बुधवार, ठीक है, उसके बाद आपका गुरुवार, उसके बाद आपका शुक्रवार, ठीक है, उसके बाद आपका शनिवार, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इसके अनुसार रखें तो हमारे पास क्या क्या है आपके, ये दिए हुए हैं पी, तो वो कह रहा है क्यू का आयोजन मंगलवार को किया जाना चाहिए। क्यू का आयोजन कहाँ के दिन किया जाना चाहिए? मंगलवार के दिन किया जाना चाहिए, ठीक है। क्यू का आयोजन मंगलवार को किया जाना चाहिए। उसके बाद एस नहीं आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या है? एस नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो इसको यहाँ से छोड़ दो। आगे देखो, एस उस दिन से पहले आयोजित किया जाता है, ठीक है। एस जो है क्यू से पहले आयोजित किया जाता है, ठीक है। तो एस को हम यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है। जिस दिन कोई व्याख्यान आयोजित नहीं किया जाता है, मतलब सोमवार के दिन कोई व्याख्यान आयोजित नहीं किया जाता है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है। शुक्रवार वह दिन नहीं है, मतलब शुक्रवार को मना कर रहा है तो शुक्रवार को वह दिन नहीं हो सकता, ठीक है। पी गुरुवार को आयोजित किया जा नहीं किया जाना चाहिए। पी जो है गुरुवार को आयोजित नहीं किया जाना चाहिए, तो हम शनिवार में रख देते हैं इसके किसको, पी को, ठीक है। कहाँ पर रख दिया? शनिवार में, ठीक है। क्योंकि आगे वो कह रहा है एस और टी के बीच जो है दो दिन का अंतर है, ठीक है। एस और टी के बीच, तो टी का कहाँ जाएगा हमारा? बुध पे आ गया, ठीक है। आर और यू के ठीक बाद आयोजित किया जाना चाहिए। आर जो है वो यू और यू, आर जो है यू आर को यू के ठीक बाद आयोजित किया जाना चाहिए। आर को जो है यू के ठीक बाद आयोजित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो एक हमारा ये बन गया। अब आगे अगर हम इसके अनुसार देखें तो इसमें जो होगा हमारा, देखिए एस को सिर्फ रविवार में ही आयोजित करेंगे, ठीक है। एस को काय में करेंगे? रविवार में, ठीक है। अब सेकंड पहले में हमारा इस कथन के अनुसार क्या करेंगे हम, क्यू को मंगलवार में रख सकते हैं, ठीक है। क्यू को मंगलवार में रख दिया हमने, और इसके साथ भी हम क्या लिखा है, एस क्यू के बाद नहीं आएगा, और उसके में क्या लिखा है, एस क्यू के साथ नहीं आएगा, ठीक है। तो एस क्यू के साथ नहीं आया है, ठीक है। आगे बात करें अगर उसमें सेकंड में देखिए, इसमें कह रहा है वो इस कथन के अनुसार एस के एस और टी के बीच दो दिन का अंतर है। एस और टी के दिन क्या है, दो दिन का अंतर होना चाहिए, ठीक है। तो इसके अनुसार क्या लिखेंगे हम, टी को लिख दिया हमने, ठीक है। टी को क्या लिखेंगे, बुध में रखेंगे, टी को बुध में रख दिया, ठीक है। आगे कह रहा है आर के ठीक बाद यू आना चाहिए, ठीक है। आर के ठीक बाद हम क्या करेंगे, यू को रख देंगे, ठीक है। इसलिए यू गुरुवार को आएगा, इसके बाद आर शुक्रवार को आएगा, ठीक है। तो पी शनिवार पर रहेगा, पी काय पर रहेगा आपका, शनिवार पर रहेगा, ठीक है। तो आर और एस के बीच कितने व्याख्यान आयोजित किए गए, आर और एस के बीच कितने व्याख्यान आयोजित किए गए आपके, तो ये किए गए आपके, देखिए आर और एस के बीच, आर और एस की बात करें तो इनके बीच कितने आए आपके? क्यू आया, क्यू आया, टी आया और यू आया। तो कितने करे गए आपके? तीन व्याख्यान आयोजित किए गए। कितने किए गए? तीन व्याख्यान आयोजित किए गए, ठीक है। किस दिन कोई व्याख्यान नहीं आया, ठीक है, तो आपका जो व्याख्यान नहीं आया है वो सोमवार के दिन आपका कोई नहीं आया है, ठीक है। यहाँ पर क्या था? कोई नहीं आया था। किसके दिन? सोमवार के दिन। ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। P Q R S T एक परिवार के छह सदस्य हैं, ठीक है। क्या हैं? छह सदस्य हैं, जिसमें दो विवाहित जोड़े हैं। टी एक शिक्षिका की शादी एक डॉक्टर से हुई है जो आर यू की माँ है। क्यू केवल वकील का विवाह पी से हुआ है। पी का एक बेटा है और एक पोता है। दो विवाहित महिलाएं से एक गृहिणी है। परिवार में एक छात्र और एक पुरुष इंजीनियर है, ठीक है, ठीक है। अगर हम इसकी बात करें तो पहले वो क्या कह रहा है, छह सदस्य मान लिए हमने। देखिए छह सदस्य हैं, टी क्या है? एक शिक्षिका है। टी क्या है? एक शिक्षिका है, ठीक है। मतलब टी क्या है? एक शिक्षिका है। और टी शिक्षक की शादी किसके साथ हुई है? डॉक्टर के साथ हुई है। किसके साथ हुई है? डॉक्टर के से हुई है। आर जो है यू की माँ है, ठीक है। आर क्या है? वो यू की माँ है। कौन? आर जो है वो किसकी माँ है? आर और यू की माँ है। कौन है? टी है, ठीक है। आर और यू की माँ कौन हो गई आपकी? टी हो गई। कौन? आर और यू की माँ कौन है आपकी? टी है, ठीक है। आर और यू की माँ कौन हो गई? टी हो गई, ठीक है। कौन हो गई? ये अध्यापिका कौन है? अध्यापक कौन है आपकी? टी है, ठीक है। और वो आगे कह रहा है आर और यू की माँ जो है वो कौन है? टी है। क्यू वकील का विवाह पी से हुआ है। क्यू वकील का विवाह पी से हुआ है। पी का एक बेटा और एक पोता है। दो विवाहित महिलाएं, एक गृहिणी है। परिवार में एक छात्र और एक पुरुष इंजीनियर है, ठीक है। देखिए अगर इसकी बात करें तो वो कह रहे हैं, अब हमें इनके क्यू का, क्यू वकील का विवाह पी से हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों कौन है? ये तो भाई बहन है, ठीक है। ये दोनों बहन भाई हैं, ठीक है। ये क्या हो गया? एक हमने इसमें छात्र रख दिया, ठीक है। ये छात्र क्या हो गया आपका? एक छात्र हो गया, ठीक है, पुरुष और इंजीनियर हो गए, ठीक है। एक छात्र हो गया, एक छात्रा हो गई, ठीक है। इसमें तो ये भाई बहन हो गए, यू भी इंजीनियर है, ठीक है। अगर हम अध्यापक का विवाह किसके साथ हुआ है? अध्यापक का किसके साथ हुआ है? डॉक्टर। डॉक्टर कौन हो गया आपका? एस रख देते हैं, ठीक है। डॉक्टर को हम एस रख दें, ठीक है।
किसे रख दें हम, एस रख दें, ठीक है, दंपत्ति हो गया ये, ठीक है। अब अगर इसकी बात करें, देखिए क्यू का विवाह जो हुआ है वो पी के साथ हुआ है। क्यू का विवाह किसके साथ हुआ है, क्यू के साथ, ठीक है, किसके साथ हुआ है, क्यू के साथ, ठीक है। तो वकील कौन हो गया, क्यू वकील हो गया, ठीक है, और पी जो है आपकी गृहिणी हो गई, ठीक है, क्या हो गई, गृहिणी हो गई, ठीक है। तो अब इसमें कह रहा है वो दो विवाहित महिलाएं में से एक गृहिणी है, ठीक है, तो ये तो टीचर हो गई, ये तो गृहिणी हो नहीं सकती, क्योंकि तो किसकी बकी, किसकी पत्नी हो गई, वकील की पत्नी क्या हो गई, गृहिणी हो गई। ये कौन हो गया आपका, डॉक्टर हो गया, ठीक है, तो ये हो गए, ठीक है। अब इसकी बात करें तो वो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन परिवार की पोती के बारे में सही है, ठीक है, तो ये इसका पुत्र हो सकता है, ठीक है, ये इसका पुत्र हो सकता है क्योंकि इनका तो हो नहीं सकता, ठीक है, तो इनमें से कौन सा सही है, ठीक है, तो इनमें से कौन सी वो कह रहा है इनके पोती के बारे में सही है, तो पोती कौन सी होगी आपकी, ये हो सकती है आपकी एक, ठीक है, तो कौन सा हो गया एक, मतलब पोती की बात कर रहा है, तो अगर इसमें देखा जाए क्या है, वह एक छात्र है, मतलब वह क्या हो गया, छात्र हो गया, ठीक है, छात्र भी हो सकता है और इंजीनियर भी हो सकता है, लेकिन इन दोनों में से नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, देखिए इस क्वेश्चन को आप स्वयं करिए और इसका आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, ठीक है। उसके बाद मैं आपको इसके अगले टॉपिक, अगले चैप्टर में करा दूंगा। चलिए फिर मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।